हेलो गाइज वेलकम टू आवर चैनल एंसियाटिक आइडियो में देखने वाले हैं डूवल नेचर ऑफ रेडियेशन एंड मैंटर जो कि आपके क्लास 11 पार्ट टू का एक चप्टर है जो कि आपका बहुत इंपॉर्टेंट चप्टर नहीं है बहुत इंपॉर्टेंट चप अगर अगए बहुत का हिश में अगरा करी आपको चीजी आपको उस इमेजन कि उप्लस पॉंट है जो कि आपके लिए प्लस पॉइंट है विकॉस पॉइंट वाइज चीजे रहती है तो उसको आपको लॉन करने में एजी रहता है और उसे आप इसली समझ सकते हो अगर आप चैनल पर नीव हो तो प्लीज से आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक करना म आप इसमें नोड्स को बनाने में आप खुदि रहो इसमें नोड्स को डाइग्राम इस सारी चीजे बनाने में बहुत ही मैनात लगते है तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल और यहां पर फोटो एलेक्रिक जो कि आपका मॉस्ट इंपॉर्टेंट है इसे आप पढ़ना बिल्कुल भी मत भूलना खास करके अगर आप बोड़ के स्टुडेंट हो आप क्लास्ट्राइब के स्टुडेंट हो तो आप इसको बिल्कुल भी पढ़ना मत भूलना विकॉज यह बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और यहां पर देखे छोटी-छोटी डेफिनिशन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है आपके बोड़ इंपॉर्टेंट के लिए तो हमने इसमें डाइग्राम के साथ में कितने अच्छी समझा रख्था है इलेक्रॉन वॉल्ट यह सारी कीजिए हमने आपको समझा रखी है फोटो इलेक्ट्रॉन तो यह डेफिनिशन ह लिए अगर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट ठीक पर रहे हैं तो आपको इस चाप्टर का नोट्स चाहिए तो आपको इस चाप्टर का लिंक आपको डेलग्राम चैनल पर जाना पड़ेगा वहां से आपको यह लिंक जाक्याप डाउन लोड कर सकते हो इसली मेरी चै में मिल रहा होगा या तो आपको नीचे comment section में मिल रहा होगा आप जा के वहां से easily anode download कर सकते हो and यहां पर देखो तो हमने photo electric current कितने अच्छे सारी anode potential सारी चीजे हमने अच्छे से समझा रखे diagram के साथ में and यह हैं कुछ definition जिनको आपको देखना है and चलते हैं next क्या है तो next यहां पर देखे कितने अच्छे से हमने सारी चीजे वेन frequency is change frequency change होगी तो क्या process होगी तो यह सारी चीजे हमने बहुत ही अच्छे संधार रखी है guys यहां पर देखिए डी ब्रॉग लई बहुत इंपोर्टेंट है डी ब्रॉग लई फैव इक्वेशन तो यह से आप पढ़ना मत बुलना क्योंकि डी ब्रॉग लई झाल